धामपुर के थाना शेरकोट के अंतर्गत नेशनल हाईवे चौहत्तर पर देर रात एक तेज रफ्तार कार अनियंत्रित होकर हाईवे किनारे रेलिंग से जा टकराई, जिसमें कार सवार एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि चार अन्य लोग घायल हो गए। स्थानीय पुलिस ने घायलों को एंबुलेंस की मदद से धामपुर सीएचसी भिजवाया। हादसा शेरकोट में नेशनल हाईवे चौहत्तर पर हरिजन धर्मशाला के सामने रात करीब साढ़े ग्यारह बजे हुआ। अफजलगढ़ से धामपुर की ओर जा रही यह कार तेज रफ्तार के कारण अनियंत्रित होकर हाईवे के किनारे लगी रेलिंग को तोड़ती हुई लास्ट में जाकर रुक गई। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि रेलिंग कार के ड्राइवर सीट के बगल में बैठे किरण पाल पुत्र लक्ष्मी सिंह निवासी गांव फरीदपुर अहतमाली थाना धनोरा जनपद अमरोहा के सिर में घुस गई, जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई। हादसे में घायल चार लोगों की पहचान कुणाल पुत्र जसवंत निवासी चंदन नगर देहरादून, शकुंतला देवी पत्नी स्वर्गीय सोहनलाल निवासी चंदन नगर देहरादून, मीनाक्षी पत्नी मनोज निवासी नेहरू नगर देहरादून और मनोज पुत्र भयंकर सिंह निवासी नेहरू नगर देहरादून के रूप में हुई है। मौके पर पहुंची शेरकोट पुलिस ने एम्बुलेंस की सहायता से सभी घायलों को धामपुर के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सीएचसी भिजवाया। मृतक किरणपाल का शव पुलिस ने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेज दिया है। बताया गया कि कार सवार सभी लोग ठाकुर द्वारा के पीपल साना गांव से देहरादून जा रहे थे। जैसे ही उनकी कार शेरकोट में हरिजन धर्मशाला के पास पहुंची, हादसा हो गया। टक्कर से कार के परखच्चे उड़ गए। थाना प्रभारी शेरकोट पुष्पेंद्र सिंह ने जानकारी दी कि हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई और चार लोग घायल हुए हैं। घायलों को सीएचसी भेज दिया गया है और मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। पुलिस द्वारा अन्य वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। Bijnor Express के साथ संवाददाता इसरार अहमद की रिपोर्ट।
बिजनौर की सभी ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें।